अस्सलाम वालेकुम माय डियर फ्रेंड्स। आज मैं आप लोगों को बताता हूँ headache कितने प्रकार का होता है। ये जो सर दुखता ना हमारा, वो कितने टाइप का दुखता है। नंबर एक, माइग्रेन। नंबर दो, tension type headache. Number three, cluster type headache. इसका साइन एंड सिम्टम्स अथवा लक्षण कैसे होता है, मैं आप लोगों को बताता हूँ। नंबर एक, unilateral throbbing pain associated with nausea and vomiting. ऐसे टाइप होता है तो समझ लीजिए ये माइग्रेन है। नंबर दो, associated with autonomic symptoms like red eyes, tearing, nasal congestion. अगर ऐसे टाइप होता है तो समझ लीजिए ये क्लस्टर टाइप headache है। Number three, fever, neck stiffness, nausea and vomiting. अगर ऐसे दिखता है कोई पेशेंट को तो तो समझ लीजिए मेनिनजाइटिस है, ये हमारे बस की बात नहीं है, refer to higher centre. Three number, जैसे neck stiffness, severe headache without fever और वोमिटिंग, अगर ऐसे टाइप है तो समझ लीजिए यह सब एरेक्नॉइड हेमरेज, ये भी हमारे बस की बात नहीं है, तो रिफ़र टू हायर सेंटर। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ माइग्रेन, टेंशन टाइप और क्लस्टर headache headache का ट्रीटमेंट कैसे करते हैं लाइक अ डॉक्टर। नंबर एक, माइग्रेन। सिंपल सा गांव घर में या हर लोग जो चलाते हैं, tablet acetaminophen 500 hundred M G B D. But इसका माइग्रेन का best treatment tablet ergotamine plus caffeine one tablet hundred M G B D दीजिए। नंबर दो, टेंशन टाइप headache ऐसे प्रकार का होता है तो पेशेंट को tablet amitriptyline seventy five M G B D दीजिए। नंबर थ्री, ये जो होता है क्लस्टर टाइप headache, इसको tablet prednisolone sixty M G for seven days.
And tablet sumatriptan hundred M G दीजिए। ऐसे में इंशाअल्लाह ठीक हो जाएगा पेशेंट। अगर तब भी नहीं ठीक होता है तो रिफ़र टू हायर सेंटर। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब my channel. Thanks.